Saving account और सैलरी अकाउंट में क्या डिफरेंस होता है? एक्चुअल में अभी मैं इंस्टाग्राम पे सभी स्टूडेंट्स के रिप्लाई दे रहा था तो एक स्टूडेंट ने पूछा, तो मैं आपको बता देता हूँ फिर भी जितने भी लोग हैं, ठीक है, सही है, आपका जो डाउट है वो पूछो। एक्चुअली क्या होता है कि जब आप अपना कोई भी अकाउंट खुलाते हैं तो वो आपका सेविंग अकाउंट ही आपका रहता है, ठीक है, क्योंकि नॉर्मल मिडिल क्लास वाले सेविंग अकाउंट ही आपका खुलाते हैं, करंट अकाउंट बिजनेस वगैरह के लिए आपका रहता है, ठीक है। तो वो अकाउंट को जब आप किसी भी एम्प्लॉयर के उसमें आप देते हो, मान लो आप गवर्नमेंट में या प्राइवेट से कहीं पे भी आप वर्किंग कर रहे हो, मान लो गवर्नमेंट की बात कर लेते हैं, तो जब उस अकाउंट को अकाउंट नंबर या कैंसिल चेक वगैरह आप देते हो और जब सैलरी उसमें क्रेडिट होना स्टार्ट हो जाती है तो वो ऑटोमेटिक आपका सैलरी अकाउंट जो है वो आपका बन जाता है, ठीक है, सेविंग से सैलरी में आपका हो जाता है। बात समझ में आ गई? ये पूरा प्रोसीजर जो है वो आपका रहता है। तो सेविंग और सैलरी में फ़र्क इतना है कि सेविंग अकाउंट का एक फॉर्म है सैलरी अकाउंट।